सबसे पहले वाड नमबर चार पे हमारा आना हुआ यहां पर हरपाल जी जिनकी मैडम सीमा रानी यहां से अच्छे वोटों से भी जाई रही और यह देखिए इनका जनसलाब यहां से इनका नारे हूटिंग होते हुए यहां से अपने जीत की खुशी को इजाहिर कर रहा है यह देखिए यहां से दोल और नंगाडों से यहां पर यह देखिए कितना जोर और शोर यहां से हो रहा है यह देखिए दोल और शोर यह देखिए अपने जीत की जसन की खुशी में यह सभी लोग नास्ते हुए और अपनी सीमा रानी को जिताने की खुशी में यहां से बहुत ही सभी लोगों के हर चेरे पर खुशी है यहां पर हमारे वाड नंबर 4 की खुशाली दुवारा से होगी और अच्य तरिके से होगी आज यह देखिए कामरेंन को जाहुँँगा यहाँ पर भी तेखाएए दूर से और दूर तक दिखाएए यह देखिए सभी को दिखाएए भूट बडिया खुशी यहाँ पर गया आज हमने अच्छे मतों से यहाँ पर और हमारी रिटा रानी को यहां से अच्छे मतों से यहां से आप उजड़ दिता है मैं थोड़ा सा इनकी जो बहन है, सिस्टर है, उनसे मैं पूछना चाहूंगा आप इस खुशी को किस प्रकार से जाहर करें आई मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ, आप सब की जीत के साथ हरपाल की जीत है, मैं जोद पूर से श्पेशल अपने भाई के जीत के लिए आई थी, हरपाल अमसी आप ये जो हरपाल जी की बहन है, मैं ये कहना चाहूंगा, आप चार नमबर वाड के वाशियों के लिए क्या बैसिज देंगे हम यही कहते हैं कि हरपाल ने जो जो काम किये, वो आगे भी ऐसे करता रहेगा, और उसकी जीत सब की जीत है और हमारे एक पंड़ाजी हैं, बहुत बढ़िया पंड़ाजी हैं, आप इस जीत की खुशी में कुछ हमारे वाड नमबर चार के लिए हरपाल जी के लिए क्या कुछ कहना चाहेंगे हम यहीं कहेंगे बाई हरपाल की जीत नहीं यह पूरे वाड की जीत है और यह हैट्रिक है है यह है और एक मेरा बाई और यह भी बहुत बढ़िया इनके समर्थन रहें हरपाल जी के आप क्या करना चाहेंगे मैं कहूंगा यह पूरे वाड की जीत है पूरे बाई चरे की जीत है एक ताद जिंदा बाई हरपाल जी की यहां सीमरान जी की बहुत बढ़िया जीत होई जीत की खुशी के अंदर यहां सभी लोग नाशते हुए गाते हुए और अपन